हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ अन्न पुर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचेन में आज में बनाने वाली खट्टा भाजी चेटनी इसे गुंगुरा पच्चडा या सारल लीव चेटनी भी कहते हैं तो आएए देखते हैं इसके लिए हमें किन-किन चीजों क्या आवशकता है खट्टा भाजी 500 ग्राम है लसून एक छिला हुआ एक स्पून सरसो एक स्पून खड़ा धनिया कुछ सूखी लाल मिच एक स्पून जीरा इनको मैं भून के पॉडर बनाओंगी उसके बाद तेल है हल्दी सिर्फ कलर के लिए नमाक अकॉर्डिन टेस्ट है तड़का लाका गोलेए चलके को लाक दालेख सुखा मिर्च एक स्पून जीरा इसमा घड़ा धनियां ऑर एक स्पून सरसो है भी प्रतें लिन आने difी चल्ग मनें लग파 में ashes सबापाजी को चला ये já पूरी तरह में परकाना ँदना आए जब तक कि इसका लिए अनको पूरी फकाफ्याए गर्मी में तो specially बहुत अच्छी लगती है यह सबजी बहुत इजीली अवेलेबल भी होती है टेस्ट में भी बहुत अच्छी होती है अब मैंने डाला ग्रीन चिली आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना आप ऑईल में भी डाल सकते हो बट ग्रीन चिली को हमें बहु ज़्यादा लगता है अब मैंने अरॉन 3 स्पून ऑईल डाला है फिर तड़का लगाने के लिए चाना दाल उड़ा जीरा सरसो डाल के सुखी लाल मिश डाली हूँ अब उसके बाद थोड़ा सा मिक्स करके मैं इसमें डालूंगी करिया पती इस शिटनी को फ्रिज में रख हैं सिफ कलर के लिए यहां पर 2-4 स्पून आधे यहां यहां पर पुरा 4 स्पून एलल लगा है 1 स्पून लिए यह स्पून यह थ Peniche, मैं थोड़ा सा मिक्स करके इसमें जो हमने पेस्ड करके रखा था इसमें घटा व Speaking अजका है motions Rule पेस्ड़ करके रखा है रह ठीरी और रा जब तक कि तेल सिप्रेट नहीं हो जाता, आप मैंने डाला है नमक, नमक डालके मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रहूँ, बस खटा बाजी चटनी बन गया, अब भी इसे बनाईए और बताईए कैसा लगा, अगर अच्छा लगाओ, तो मेरे चानल को लाइक, शेर और सब्सक् आपको मिल सके, थैंक यू